Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. Jharkhand सामान्य अध्ययन में ये जो सीरीज है झारखंड की कला एवं संस्कृति, तो इसमें हम लोगों ने पढ़ा था लास्ट क्लास में jharkhand ke sadaan और उस पर बेस्ड जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो हम लोगों ने किया था। ओके, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं झारखंड में जो प्रमुख किले हैं उसको पढ़ेंगे और उस पर बेस्ड जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको कल के क्लास में देखेंगे। ठीक है, प्रमुख किले और इस पर बेस्ड जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये हम लोग कल देखेंगे। ठीक है, तो एक एक करके आप देखते चलिए। थोड़े बहुत जो फैक्ट्स हैं वो हिस्ट्री से रिलेटेड हैं, लेकिन हिस्ट्री आपका कंप्लीट हो गया है। जितनी भी चीज़ें यहाँ पर चाहिए वो आप लोगों ने पढ़ लिया है। ओके, तो एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे और जितने भी हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक झारखंड की कला एवं संस्कृति से उसको इसी तरह से कंप्लीट करवाया जाएगा। मतलब हम लोग कंसेप्चुअल क्लास करेंगे और उसके बाद जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। और जब ये कंप्लीट हो जाएगा, जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो फिर इसमें क्या है कि कंबाइंड रूप से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग कलेक्ट करके कंबाइंड रूप से प्रैक्टिस किया करेंगे। ओके, चलिए, तो यहाँ पर देखिए झारखंड में ऐसे बहुत सारे किले हैं, बहुत सारे फोर्ट हैं, ओके, जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग इसको, इसको क्या करेंगे कि जो प्रमंडल है, प्रमंडल वाइज इसको पढ़ना स्टार्ट करेंगे, है ना। ये पलामू हो गया, पलामू में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? तीन। ये गढ़वा, पलामू, लातेहार। तो इससे स्टार्ट करते हैं हम लोग पलामू से। उसी तरह से डिस्ट्रिक्ट वाइज हम लोग कंप्लीट करते चलेंगे इसको। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं पलामू। तो पलामू प्रमंडल में, पलामू प्रमंडल में तीन डिस्ट्रिक्ट है। कौन कौन सा? एक है पलामू, एक है गढ़वा और एक हो गया लातेहार, है ना, एक हो गया लातेहार। तो गढ़वा में ऐसा कोई किला नहीं है जिसको पढ़ना चाहिए, तो ये हम लोग इसको इग्नोर करेंगे। लातेहार में सबसे इंपॉर्टेंट किला है जिसको बोलते हैं पलामू किला। क्या नाम है? पलामू किला। ओके, ये जो पलामू किला है ये दो पार्ट में है, एक है नया किला और एक है पुराना किला, और एक है पुराना किला। तो ये दो पार्ट में है। तो एक और दो हो गया, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा है ये है नारायणपुर किला, ये है नारायणपुर किला। ये हो गया लातेहार का। पलामू जो है इसमें विश्रामपुर, विश्रामपुर हो गया, रोहिलों का किला, रोहिलों का किला, चैनपुर का किला और फिर शाहपुर का किला। तो ये पलामू प्रमंडल से हैं। अब एक एक करके हम लोग इन सभी किलों के जो फैक्ट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, वो पढ़ेंगे। ओके, तो लातेहार से स्टार्ट करते हैं। लातेहार, तो कौन कौन सा किला बताया गया था यहाँ पर? यहाँ बताया गया था पलामू किला और नारायणपुर किला। ठीक है, तो पलामू किला से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पलामू किला जो है, पलामू किला ये दो पार्ट में है ना, ये जो है दो पार्ट में है, ये दो पार्ट में, एक है पुराना किला, एक है पुराना किला और एक है नया किला, एक है नया किला। तो जो पुराना किला है, पुराना किला जो है, देखिए मैंने आपको चेरो वंश पढ़ाया, चेरो वंश के पहले कौन आता है? रक्सेल वंश आता है। तो रक्सेल वंश के द्वारा ही इसे इस्टेब्लिश किया गया था, ना कि चेरो वंश ने इसे इस्टेब्लिश किया था। लेकिन ये क्या है कि पूरी तरह से बना नहीं था, है ना, स्टार्ट हो गया था, जो रक्सेल वंश थे उनके द्वारा ही यह स्टार्ट कर दिया गया था, लेकिन कंप्लीट ये हुआ, आप कह सकते हैं कि कंप्लीट अगर एग्जिस्टेंस में आया है तो ये चेरो वंश के द्वारा आया है। ठीक है, तो चेरो वंश में एक राजा हुए थे, आपको याद होगा, प्रताप राय। चेरो वंश में एक राजा हुए थे प्रताप राय, नाम याद होगा। तो प्रताप राय का नाम आता है पुराना किला के फाउंडर के रूप में। ठीक है, प्रताप राय, ये आप याद कर लेंगे, प्रताप राय इसके फाउंडर हो गए। और ओरिजिनली अगर बोला जाए तो ओरिजिनली इसे रक्सेल ने बनवाया था, ओरिजिनली इसे रक्सेल ने बनवाया था। ठीक है, ये आपको सीक्वेंस याद होगा, प्रताप राय, उसके बाद कौन आता है? उसके बाद भोपाल राय आता है, और उसके बाद आता है मेदिनी राय, उसके बाद कौन आता है? मेदिनी राय। ठीक है, तो पुराना किला प्रताप राय ने बनवाया था, और ये जो मेदिनी राय है इन्होंने बनवाया था नया किला को, इन्होंने बनवाया था नया किला को। तो ये हो गया मेदिनी राय। ओके, प्रताप राय जो है ये सहबल राय के उत्तराधिकारी थे, इनके पहले सहबल राय। ठीक है, और ये जो है ये शाहजहां के, शाहजहां के समकालीन थे। उसी तरह से ये जो मेदिनी राय हैं ये शाहजहां के भी समकालीन थे और औरंगजेब के भी समकालीन थे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, शाहजहां और औरंगजेब। क्वेश्चन आया हुआ इस तरह से, क्वेश्चन जो है ये आया हुआ है कि मेदिनी राय किसके समकालीन थे और प्रताप राय किसके समकालीन थे। लेकिन इन सब चीजों को मैं डिटेल में आपको पढ़ा चुका हूँ, है ना। तो चूंकि यहाँ पर हम लोग किला पढ़ रहे हैं तो इधर हम लोग ज्यादा नहीं जाएंगे, हम लोग यहीं तक सीमित रहेंगे। ठीक है, ये जो पलामू किला है ये कहाँ पर है? ये है लातेहार में, और बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो है, बेतला नेशनल पार्क जो है ये इसके नजदीक है, है ना, बेतला राष्ट्रीय उद्यान के नजदीक है। कौन सा? पलामू किला। अब यहाँ पर देखिए नया किला में मेदिनी राय ने, जब मेदिनी राय राजा थे, चेरो राजा थे, तो ये क्या करता है, ये नागवंश पर अटैक करता है, ठीक है, ये नागवंश पर अटैक करता है। कहानी आपको याद होगी, नागवंश पर, नागवंश के एक राजा हुए थे, नागवंश के एक राजा हुए थे, नाम था रघुनाथ शाह। रघुनाथ शाह स्वर्णकाल कहा जाता है इनके कार्यकाल को। रघुनाथ शाह के समय बहुत सारे मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। तो जब रघुनाथ शाह थे नागवंशी राजा, तो इन पर अटैक किसने किया था? इन पर अटैक किया था मेदिनी राय ने, चेरोवंश के राजा मेदिनी राय ने। और इस समय रघुनाथ शाह कहाँ रहते थे? जो दुर्जन साल के द्वारा बनाया गया गढ़ था दोईसा में, जिसको नवरत्न गढ़ बोलते हैं, जिसको नवरत्न गढ़ बोलते हैं, है ना, तो उस किला में ये रहता था। उस समय ये पांच मंजिला हुआ करता था, उस समय ये पांच मंजिला हुआ करता था। मेदिनी राय आता है, अटैक करता है, और ये जो है किला नवरत्नगढ़, इसको काफी आप कह सकते हैं तोड़फोड़ किया जाता है इस किला में। और अभी जो स्थिति इसकी है ये तीन मंजिला है, पांच मंजिला से, ठीक है। तो इस किला में मैं कहना ये चाह रहा हूं कि इस किला में एक दरवाजा था, इस दरवाजा को नागपुरी दरवाजा बोलते थे। काफी सुंदर दरवाजा था, चालीस फीट ऊंचा और पंद्रह फीट चौड़ा ये दरवाजा था। तो मेदिनी राय अटैक करता है और इस दरवाजे को अपने साथ ले जाता है, और अपने साथ ले जाकर इस दरवाजे को कहाँ लगाता है? नया किला में, है ना। इसको कहाँ लगाता है? नया किला में, नागपुरी दरवाजा, नागपुरी दरवाजा, ठीक है, ये हो गया। दाऊद खां जो कि बिहार का गवर्नर था उस समय, मुगल के समय, वो जब चेरो वंश पे अटैक करता है तो इस दरवाजे को अपने साथ ले जाता है। ओके, तो काफी कहानियां हैं इससे, ये सब मैंने पढ़ा है अच्छे से आपको। तो ये नया किला हो गया। नागपुरी दरवाजा कहाँ है? नया किला में है। किसने लगवाया था? मेदिनी राय ने लगवाया था। ओके, और इस ये जो पलामू किला है, जब दाऊद खां आता है, जब दाऊद खां आता है तो दाऊद खां अटैक करता है चेरो वंश पर। और ये जो पलामू किला है, ये जो नया किला है, नया किला की बात हो रही है, पलामू किला नया, तो इस पर क्या है कि ये मस्जिद का निर्माण करवाता है। ये जो है तीन गुंबद वाला मस्जिद का निर्माण करवाता है। ओके, तो ये हो गया पलामू किला। ओके, अब आगे देखते हैं हम लोग नारायणपुर किला। ये दो किला कंप्लीट हो गया, पुराना किला और नया किला। तीसरा जो है, तीसरा है नारायणपुर किला, तीसरा है नारायणपुर किला।
तो जो नारायणपुर किला है ये कहाँ पर है? ये है लातेहार में। कहाँ पर है? लातेहार में। ओके, और लातेहार के ये नावागढ़ में है। इस तरह का क्वेश्चन आता है, डिस्ट्रिक्ट ना पूछकर उसका जो खास जगह है वो पूछा जाएगा। तो नावागढ़ में है ये, और कहीं कहीं इसको नायगढ़ भी बोलते हैं, इस तरह से लिखाता है नायगढ़। ओके, तो यहाँ पर है ये। और इसे किसने बनाया था? इस किला को किसने बनवाया था? इस किला को बनवाया था जाजदास ने। किसने बनवाया था? जाजदास ने। जाजदास कौन था? आपको याद होगा मैंने बताया था कि रक्सेल वंश, रक्सेल वंश के जो लास्ट राजा थे, क्या नाम था? मान सिंह, है ना। तो इस राजा की मृत्यु, हत्या करके, इस राजा की हत्या करके भागवत राय जो थे ये चेरो वंश की स्थापना करते हैं। ये जाजदास उस भागवत राय, भागवत राय का अकाउंटेंट था, है ना, जिसको बोलते हैं लेखपाल। तो ये जाजदास क्या था? लेखपाल था। किसका? भागवत राय का। ओके, नारायणपुर किला इन्होंने बनवाया था सिक्सटीन सेंचुरी में। ओके, ये हो गया लातेहार का किला। क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा? हम लोगों ने पढ़ा पलामू किला, नया और पुराना उसमें, और ये नारायणपुर किला। उसके बाद हम लोग देखते हैं पलामू। तो पलामू में कौन कौन से किले हैं जो हमें पढ़ने हैं? पलामू किला। तो पलामू किला में हम लोग पढ़ेंगे विश्रामपुर किला, विश्रामपुर किला। तो विश्रामपुर किला जो है ये भी चेरो वंश के राजा ही नहीं बनवाया था, और उस चेरो वंश के राजा का नाम क्या था? तड़वन राय। क्या नाम था? तड़वन राय, ठीक है, चेरो राजा थे। ओके, और इस किला को बनाने में कितना समय लगा था? नौ वर्ष का समय लगा था, नौ वर्ष का समय लगा था। और इस किले में एक मंदिर भी है, इस किले में एक मंदिर भी है। ओके, ये हो गया विश्रामपुर किला। उसके बाद एक है रोहिलों का किला। उसके बाद है रोहिलों का किला, रोहिलों का किला। तो ये जो रोहिलों का किला है ये कहाँ है? ये है पलामू में, है ना। और इसे किसने बनाया था? इसे बनवाया था मुजफ्फर खान ने, मुजफ्फर खान ने, ठीक है। ये मुजफ्फर खां कौन था? ये रोहिलों का सरदार था। और इसका, इसकी जो आकृति है ये त्रिभुजाकार है। इसकी जो आकृति है ये त्रिभुजाकार है। ये है पलामू में। और पलामू में कहाँ है? तो पलामू में ये जो है ये है अलीनगर, अलीनगर या जपला भी बोलते हैं। ओके, तो ये दो अलग अलग किले हो गए, ये इसका है और ये जो है ये इसका है। ठीक है, उसके बाद चैनपुर का किला, चैनपुर का किला, तो चैनपुर का किला ये कहाँ है? ये पलामू में है। चैनपुर का किला कहाँ पर है? ये पलामू में है। ठीक है, और इसको किसने बनवाया था? इसके जो है, इसको जो है पूरनमल, पूरनमल के वंशजों ने बनवाया था। ओके, और ये जो है उत्तरी कोयल नदी, उत्तरी उत्तरी कोयल नदी के तट पर अवस्थित है, उत्तरी नदी के तट पर अवस्थित है। और यहाँ पर एक स्मारक बनवाया गया, उस स्मारक का नाम है चैनपुर बंगला, चैनपुर बंगला। ओके, कहाँ है ये? पलामू में है। ठीक है, उसके बाद है शाहपुर का किला, उसके बाद है शाहपुर का किला, शाहपुर का किला, जहां पर जितनी इंफॉर्मेशन चाहिए उतना मैं बता दूंगा। तो शाहपुर का किला हो गया, और इसे किसने बनवाया था शाहपुर किला को? शाहपुर किला को बनवाया था गोपाल राय ने, गोपाल राय ने इसे बनवाया था। ठीक है, और इसका देखिए झारखंड में क्या है, हिस्ट्री आप पढ़ेंगे तो जो टाइमिंग होता है, तो टाइमिंग थोड़े क्या है विवादित रहते हैं, तो वही टाइमिंग आपको याद करना जो कम्प्लीटली एक्यूरेट हो, मतलब कि उसमें किसी तरह का विवाद ना हो। तो शाहपुर किला आप याद कर सकते हैं, ये सत्रह सौ सत्तर, सत्रह सौ बहत्तर में बनवाया गया था। ओके, और इस किला में क्या है कि मुगल कालीन स्थापत्य का उदाहरण देखने को मिलेगा। ठीक है, ये हो गया पलामू का किला। पलामू प्रमंडल कंप्लीट हो गया। अब हम लोग दूसरा प्रमंडल देखते हैं। अब हम लोग देखते हैं उत्तरी छोटा नागपुर, उत्तरी छोटा नागपुर, उत्तरी छोटा नागपुर। तो उत्तरी छोटा नागपुर में कौन कौन से जिले हैं? चतरा से स्टार्ट करते हैं। चतरा हो गया, हजारीबाग हो गया, कोडरमा हो गया, गिरिडीह, धनबाद, है ना, धनबाद हो गया, बोकारो हो गया और रामगढ़ हो गया। ठीक है, तो ये सात जिला है। अब चतरा में, चतरा में, चतरा में हम देखेंगे कुंडा का किला, कुंडा का किला। हजारीबाग में देखेंगे हम लोग पद्मा का किला, पद्मा का किला हो गया, बादम का किला हो गया, ये हजारीबाग में देखेंगे। कोडरमा नहीं है इसमें, ठीक है। गिरिडीह में भी कुछ खास वैसा नहीं है जिसको पढ़ना चाहिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ये हो गया। धनबाद में, धनबाद में पंचेत वंश का जो है पं, उसमें पंचेत राज्य का पंचकोट किला है, पंचकोट किला है, झरियागढ़ किला है, और एक कभी-कभी पूछ लिया जाता है कतरासगढ़ का किला। ओके, ये हो गया धनबाद का। बोकारो कुछ खास नहीं है। रामगढ़ में, रामगढ़ में एक है रामगढ़ का किला, रामगढ़ का किला। ओके, अब हम लोग एक एक करके देखते हैं किसके बारे में कौन-कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं हम लोग चतरा से। तो चतरा में हम लोगों ने क्या देखा, कुंडा का किला है ना। तो कुंडा का किला जो है, कुंडा का किला, तो कुंडा का किला क्या है कि ये जो है कुंडा विलेज में है, एक गांव का ही नाम है कुंडा। चतरा में एक गांव का ही नाम है कुंडा, चतरा में पड़ता है ये, यहीं पर ये किला है। और इसे जो है चेरो राजा के द्वारा बनवाया गया था, चेरो राजा के द्वारा बनवाया गया था, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी में इसे बनवाया गया था। लेकिन एक चीज देखिए, किसने बनवाया था उसमें थोड़ा विवाद है, लेकिन ये जो किला है, ये जो किला है जब चेरो वंश पर, चेरो वंश पर जब दाऊद खां आक्रमण करता है, चेरो वंश पर जब दाऊद खां आक्रमण करता है तो पलामू किला पर आक्रमण करने से पहले ये कुंडा के किला पर आक्रमण करता है। ओके, और इसको कंप्लीटली जो आप कह सकते हैं कि तहस नहस कर देता है, है ना, काफी नुकसान पहुंचाता है इस किले को। तो यहाँ पर आप ये याद रख सकते हैं कि इस किला को डिस्ट्रॉय किसने किया था, दाऊद खां ने। दाऊद खां कौन था, ये बिहार का गवर्नर था मुगल के समय, है ना। दाऊद खां इसको जो है काफी नुकसान पहुंचाता है। बाद में, बाद में इस किला को दोबारा बनवाया जाता है, बाद में इस किला को दोबारा बनवाया जाता है और वो जो बनवाया जाता है रामगढ़ के एक राजा के द्वारा बनवाया जाता है, ठीक है। लेकिन फिर उसके बाद अलीवर्दी खां, अलीवर्दी खां के द्वारा इस किले को काफी नुकसान पहुंचाया जाता है। ओके, तो दो तीन चीज यहाँ पर हो गया जो कि आप याद कर सकते हैं। ये हो गया चतरा का कुंडा किला। अब हम लोग देखेंगे हजारीबाग। तो हजारीबाग में क्या है, हजारीबाग, हजारीबाग में सबसे पहले देखेंगे पद्मा का किला, पद्मा का किला। तो जो पद्मा का किला है ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये अभी झारखंड पुलिस का प्रशिक्षण केंद्र है, है ना। पद्मा का किला ये कहाँ पर है? ये है पद्मा में। पद्मा एक जगह का ही नाम है, पद्मा में है। पद्मा कहाँ है? हजारीबाग में, ठीक है। इसको जो है किसने बनवाया था? इसको बनवाया था राजा, राजा राम नारायण, राजा राम नारायण सिंह के वंशज, के वंशज। ओके, ये हो गया। और ये जो किला है ये रामगढ़ के राजा का किला था, रामगढ़ के राजा का किला था। ओके, ये अब एक पुलिस प्रशिक्षण केंद्र है, ये भी याद रखना जरूरी है, पुलिस प्रशिक्षण केंद्र है। ओके, तो ये हो गया पद्मा का किला। उसके बाद बादम का किला। तो जो बादम का किला है, बादम, बादाम नहीं है, बादम है, बादम का किला। तो ये जो बादम का किला है ये हजारीबाग में है। और इसे किसने बनवाया था? इसे बनवाया था रामगढ़ के राजा, रामगढ़ के राजा क्या नाम था? हेमंत सिंह। ओके, हेमंत सिंह के द्वारा बनवाया गया था। और इस किला में एक शिव मंदिर भी है, एक शिव मंदिर भी है। ओके, ये हो गया हजारीबाग का। अब हम लोग देखेंगे रामगढ़। तो रामगढ़ में क्या है? रामगढ़ में, रामगढ़ में क्या है? एक रामगढ़ में हो गया रामगढ़ का किला, रामगढ़ का किला। तो इसमें क्या है, रामगढ़ का किला में ये जो है इसको बनवाया था रामगढ़ के राजा सबल राय ने। वो स्टार्टिंग में एक और पॉइंट छूट गया था, गढ़बांध का किला रामगढ़ में पढ़ना है। तो ये बनवाया गया था रामगढ़ राजा, रामगढ़ के राजा क्या नाम था? सबल राय था। सबल है, सहबल नहीं है, ठीक है, सबल राय। ओके, उसके बाद एक चीज याद रखना है कि ये जो किला है ये मुगल शैली से प्रभावित है, ठीक है। दूसरा किला यहाँ पर रामगढ़ में जो है ये है गढ़बांध का किला, या गठबांध भी बोलते हैं, गठ या गढ़ है ना, किला।
तो ये जो है गटबांध का किला, ये क्या है कि इसको भी हेमंत सिंह ने ही बनवाया था। हेमंत सिंह कौन? रामगढ़ के राजा, रामगढ़ के राजा हेमंत सिंह। अभी जिक्र हुआ था ना हेमंत सिंह का। हेमंत सिंह ने किस किला को बनवाया था? बादम के किला को, जो कि हजारीबाग में था। ओके, और गटबांध या गढ़बांध के किला को भी रामगढ़ के राजा हेमंत सिंह के द्वारा ही बनवाया जाता है। ठीक है, कब बनवाया जाता है? जब रामगढ़ की जो राजधानी है बादम से, बादम से रामगढ़ परिवर्तित किया जाता है, तब ये किला बनवाया जाता है ना। जब बादम में राजधानी थी तो बादम का किला बनवाया गया था हेमंत सिंह के द्वारा। जब राजधानी परिवर्तित होती है, रामगढ़ जब किया जाता है, तो फिर रामगढ़ में गटबांध का या गढ़बांध का किला बनवाया जाता है हेमंत सिंह के द्वारा, हेमंत सिंह के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट ये भी याद रखना है कि ये जो किला है राजा राम मोहन राय यहाँ पर आए थे और इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। 1805 में, सन 1805 में राजा, राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय यहाँ पर आए थे, इसलिए ये जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। ये हो गया रामगढ़ का, रामगढ़ का किला और गटबांध का किला। उसके बाद हम लोग देखेंगे धनबाद। तो धनबाद में क्या है? धनबाद में क्या है? एक हो गया पंचकोट का किला, जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पंचकोट का किला, एक मिनट, तो पंचकोट का किला ये कहाँ है? ये धनबाद में। पंचकोट का किला कहाँ है? ये धनबाद में। ओके, तो पंचकोट किला जो है ये पंचेत पहाड़ी पर है, ये जो है पंचेत पहाड़ी पर है। पंचकोट नाम इसलिए है क्योंकि ये जो है पांच दीवारों से घिरा हुआ है, ये जो है पांच दीवारों से घिरा हुआ है। ओके, ये जो है पांच दीवारों से घिरा हुआ है। और इस किला को किसने बनवाया था? इस किला को बनवाया था गोवंशी राजा जो थे, गोवंशी शासक, क्या नाम था? गोमुखी। ओके, तो इनके द्वारा ये बनवाया गया था। और 1600 ईस्वी जो है कंस्ट्रक्शन इसका यहाँ पर कहीं मेंशन किया गया है। ओके, इस किला में ये डेट जो है ये अंकित है, 1600 ईस्वी में इसे बनाया गया है। ये पंचकोट हो गया। पंचकोट के बाद है झरियागढ़ का किला। पंचकोट के बाद है झरियागढ़ का किला।
झरियागढ़ का किला। तो झरियागढ़ का जो किला है, ये झरियागढ़ कहाँ है? ये धनबाद में है ना, धनबाद में है। और ये जो यहाँ के जो राजा थे ओरिजिनली ये रीवा रियासत के थे। ये जो है ये रीवा रियासत के थे। रीवा रियासत कहने का मतलब ये एमपी से थे, ठीक है। इसी के वंशज आप कह सकते हैं, इसी के रिलेटिव्स जो हैं ये जाते हैं और जो कतरासगढ़ है यहाँ पर बसते हैं और यहाँ पर एक किले का निर्माण किया जाता है ना, कतरासगढ़। कतरासगढ़ ये कतरी नदी के किनारे, इसलिए इस शहर का नाम है कतरासगढ़। तो कतरासगढ़ जो है यहाँ पर ये मेदिनी सिंह ने इसे बसाया था और इस यहाँ पर जो किला है उसका निर्माण करवाया था, ठीक है। अठारहवीं सदी में इस किले की स्थापना की गई थी मेदिनी सिंह के द्वारा। ये हो गया धनबाद का उत्तरी छोटा नागपुर। अब देखते हैं हम लोग दक्षिणी छोटा नागपुर। दक्षिणी छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर। तो दक्षिणी छोटा नागपुर में जो जिले हैं एक बार हम लोग उसको लिख लेते हैं। कौन कौन से जिले हैं? रांची है, खूंटी है, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, ये सब है। अब किसमें कौन कौन सा किला पढ़ना है इसको देखिए। ये हो गया रातू का किला। खूंटी में है तिलमी का किला, तिलमी का किला, ओके। लोहरदगा नहीं है इसमें कोई खास किला। गुमला, बहुत सारे मंदिर, बहुत सारे किले हैं गुमला में, है ना, बहुत ही ये इंपॉर्टेंट प्लेस है, खासकर नागवंशियों से ये जुड़ा हुआ है। तो इसमें क्या है कि हम लोग पढ़ेंगे दोयसा, दोयसा का किला बोलते हैं या नवरत्नगढ़ का किला बोलते हैं, दोयसा का किला हो गया, ठीक है। पालकोट हो गया, पालकोट हो गया, नागफेनी हो गया, ये गुमला का हो गया। सिमडेगा इसमें नहीं है। तो रांची से स्टार्ट करते हैं। रांची, तो रांची में जो किला है, रांची में जो किला है रांची, तो रांची में क्या है कि रातू किला सबसे पहले है ना, रातू का किला बहुत बार जिक्र कर दिया गया है, इस किले के बारे में बहुत बार जिक्र किया गया है, ओके। आप अगर हिस्ट्री पढ़ चुके हैं तो ये कभी जो है ये टॉपिक आसान लग रहा होगा, क्योंकि जितनी भी फोर्ट का जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है सभी का जिक्र उस समय हिस्ट्री पढ़ाने के दौरान किया गया था, ओके। तो ये जो रातू का किला है इसको किसने बनवाया था? रातू का किला जो है इसको बनवाया था नागवंशी राजा नागवंशी राजा क्या नाम था? उदयनाथ सहदेव, उदयनाथ सहदेव। और इसका जो डेट है ये 1870 ईस्वी है। ओके, और ये जो किला है ये अंग्रेजी ठेकेदार के द्वारा बनवाया गया है, इसलिए इसमें अंग्रेज, अंग्रेजी स्थापत्य कला का उदाहरण दिखाई पड़ता है। स्थापत्य कला, स्थापत्य कला। ओके, क्यों? क्योंकि ये जो किला है ये अंग्रेजी कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा ही बनवाया गया था। ओके, रातू का किला कहाँ है? ये रांची में। उसके बाद हम लोग देखेंगे खूंटी का किला। तो खूंटी का जो किला है, खूंटी का जो किला है, खूंटी का किला ये हो गया तिलमी, तिलमी का किला। जो तिलमी का किला है इसको किसने बनवाया था? तिलमी के किले को ये है कहाँ? ये है कर्रा में। कर्रा कहाँ है? खूंटी में, है ना। और इसको बनवाया था 1737 में, 1737 में नागवंशी ठाकुर अकबर ने, है ना, अकबर ने बनवाया था, मुगल बादशाह नहीं, नागवंशी ठाकुर था ये। ओके, क्यों बनवाया था? मोक्ष प्राप्ति के लिए। ऐसा माना जाता है कि मोक्ष प्राप्ति के लिए इस किला को बनवाया गया था। किसके द्वारा? नागवंशी ठाकुर, यहां लिख देता हूं, नागवंशी ठाकुर अकबर के द्वारा। ओके, ये हो गया खूंटी और रांची। अब आते हैं हम लोग गुमला में। तो गुमला में क्या है कि बहुत सारे किले हैं, है ना, गुमला। तो गुमला में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो कौन सा है? दोयसा। दोयसा का किला कह लीजिए, दोयसा का किला कह लीजिए, या फिर नवरत्नगढ़ हो गया, नवरत्नगढ़ का किला। तो ये जो किला है, ये जो किला है इसी किले में था जो नागपुरी दरवाजा, जिसको मेदिनी राय उठा कर ले जाता है और लगवाता है नया पलामू किला में, और फिर दाऊद खां जो है उसको उठाकर अपने साथ ले जाता है। तो ये जो है ऐसा माना जाता है कि 1636 में यह स्टार्ट हुआ था और सोलह सौ उनचालीस में, 1636 से उनचालीस में ये स्टार्ट हुआ था। ओके, और कंप्लीट लगभग इसी समय हो गया था ये। और ये जो है जंगलों के बीच में है, ये जो है जंगलों के बीच में है, जंगलों के बीच में है, है ना। तीन और ये पहाड़, पहाड़ों से घिरा हुआ है, तीन ओर से ये जो है पहाड़ों से घिरा हुआ है, पहाड़ों से घिरा हुआ है। ओके, और इसमें क्या है कि स्टार्टिंग में ये 5 मंजिला था, स्टार्टिंग में ये 5 मंजिला था, लेकिन अभी ये 3 मंजिला है। अभी आप जाकर देखेंगे तो 3 मंजिला ये दिखाई पड़ेगा। ओके, और एक चीज यहाँ पर, इस किला को झारखंड का हम्पी भी कहा जाता है, झारखंड का झारखंड का हम्पी भी इसे कहा जाता है ना, झारखंड का हम्पी भी कहा जाता है। इस किला के अंदर जब आप मंदिर पढ़ेंगे तो गुमला में एक शिव मंदिर पढ़ना है और एक कपिलनाथ मंदिर पढ़ना है। तो इस किला में एक शिव मंदिर है, एक शिव मंदिर है और एक कपिलनाथ मंदिर है, और एक कपिलनाथ मंदिर है। ये क्या हो गया, गुमला का दोईसा का किला या फिर नवरत्नगढ़ का किला। उसके बाद है जो गुमला का दूसरा है वो है पालकोट का किला। ये है पालकोट का किला। तो जो पालकोट का किला है ये गुमला में है, है ना, ये गुमला में है। और इसको किसने बनवाया था? इसको बनवाया था यदुनाथ सहदेव ने, यदुनाथ सहदेव ने। यदुनाथ सहदेव, यहाँ पर जो पालकोट आप देख रहे हैं, पालकोट एक्चुअली में ये नागवंशी राजाओं की राजधानी थी, ठीक ना, पालकोट, जिसको बसाया था यदुनाथ सहदेव ने। यदुनाथ सहदेव याद होगा आपको, इसी के समय जो है अटैक होता है बहुत बार, है ना, चेरोवंश भी अटैक करता है इसमें यदुनाथ सहदेव। और ये जो है गुमला सिमडेगा मार्ग में है। इसके बाद नागफेनी का किला, नागफेनी का किला, नागफेनी का किला। तो नागफेनी का जो किला है ये गुमला में है। और गुमला में कहाँ है? गुमला में सिसई में है, गुमला में सिसई में है, है ना, सिसई में है। और ये जो है ऐसा माना जाता है कि 18वीं सदी में इसको जो है बनाया गया है। एक चीज यहाँ पर याद करना है कि ये जो किला है इसके दीवारों में एक चित्र है, इसके दीवारों में एक चित्र है और उस चित्र में क्या है कि एक राजा को दर्शाया गया है, राजा की रानियां हैं, है ना, राजा की रानियां हैं, एक रानी नहीं है, सात रानी है, इसलिए मैंने बोला रानियां हैं, ठीक है। और इनका पालतू जानवर एक कुत्ता को दर्शाया गया है। तो ये चित्र कहाँ पर है? नागफेनी किला के दरवाजा में है। ओके, ये हो गया गुमला। अब देखते हैं हम लोग कोल्हान प्रमंडल। तो कोल्हान प्रमंडल जो है, कोल्हान प्रमंडल, कोल्हान प्रमंडल, इसमें क्या है? ईस्ट सिंहभूम है, सरायकेला खरसावां है और वेस्ट सिंहभूम है, है ना। तो इसमें नहीं पढ़ना है कोई किला, इसमें भी कोई किला नहीं पढ़ना है, वेस्ट सिंहभूम में पढ़ना है। कौन कौन से किले पढ़ने हैं? एक हो गया जैतगढ़ का किला, पेज बचा हुआ है, ठीक है, जैतगढ़ का किला। एक है पोरहाट का किला, इस पोरहाट के किले को जगन्नाथ का किला भी बोलते हैं, जगन्नाथ किला। ओके, उसके बाद है चक्रधर, चक्रधर जिसको राजवाड़ी बोलते हैं, चक्रधर राजवाड़ी हो गया। और फिर है किसानगढ़, फिर है किसानगढ़ का किला। ओके, तो ये कहां पर है? ये पश्चिमी सिंहभूम में। एक एक करके देखते हैं हम लोग, बस एक दो पॉइंट है सब में। तो पश्चिमी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, तो सबसे पहले है जैतगढ़ का किला, जैतगढ़ का किला। तो ये जो है जैतगढ़ का किला, ये बैतरणी नदी के किनारे है, बैतरणी नदी के किनारे है। ये जो है ये बैतरणी नदी के किनारे है, है ना। और ऐसा माना जाता है कि इस किला को बनवाया था किसने? जो पोरहाट के नरेश थे, जो पोरहाट के जो नरेश थे, आ, मतलब पोरहाट के जो राजा थे अर्जुन सिंह, अर्जुन सिंह के द्वारा इसे बनवाया गया था। ओके, उसके बाद है जगन्नाथ का किला। इसके बाद क्या है? जगन्नाथ का किला। तो जगन्नाथ का जो किला है इसको बोलते हैं पोरहाट का भी किला बोला जाता है। जगन्नाथ, जगन्नाथ किला, इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है पोरहाट का भी किला, पोरहाट का किला। ओके, तो ये पोरहाट का किला हो गया। और ऐसा माना जाता है कि इसका नाम जगन्नाथ का किला इसलिए पड़ा क्योंकि इसे बनाया है पोरहाट के जो राजा थे, पोरहाट के जो राजा थे राजा जगन्नाथ सिंह, राजा जगन्नाथ सिंह। ओके, इसलिए इस किला को जगन्नाथ किला भी बोला जाता है। इसके बाद है चक्रधर, चक्रधरपुर राजवाड़ी। इसके बाद है चक्रधर, चक्रधरपुर राजवाड़ी, राजवाड़ी। तो ये जो है चक्रधरपुर राजवाड़ी, इसको किसने बनवाया था? इसको बनवाया था नरपति सिंह ने। इसको बनवाया था नरपति सिंह ने। नरपति सिंह कौन था? ये अर्जुन सिंह का बेटा था। ये जो है अर्जुन सिंह का बेटा था, है ना। 20वीं शताब्दी के स्टार्टिंग में ही इसे बना दिया गया था। और यहाँ पर क्या है कि राजमहल की ईंटों से ये बनाया गया है। देखिए कोल्हान प्रमंडल में, लेकिन राजमहल की ईंटों से, राजमहल की ईंटों से जो है इसका निर्माण किया गया है, ठीक है। और इसमें एक चीज और याद कर लेना है कि इस किला का विक्रय कर दिया गया था, है ना, इसको जो है बेच दिया गया था, किसके द्वारा? राजा की जो पुत्री थी, राजा की जो पुत्री थी, क्या नाम था राजा की पुत्री का? शशांक मंजरी। शशांक मंजरी, इनके द्वारा इस किला को बेच दिया गया था। ठीक है, इसके बाद है किसानगढ़ का किला। तो किसानगढ़ का जो किला है, किसानगढ़ का किला, तो किसानगढ़ का जो किला है इसमें बस ये याद रखना है कि ये जो है पश्चिमी सिंहभूम में है और पूरी तरह से इसका अवशेष एक किले के रूप में बचा हुआ है। ओके, बस यही याद रखिए। इसके बाद है संथाल परगना। तो संथाल परगना बचा हुआ है लास्ट, संथाल परगना। तो संथाल परगना में क्या है, कौन कौन से जिले हैं? संथाल परगना में है देवघर है, दुमका है, गोड्डा है, साहेबगंज है, पाकुड़ है, जामताड़ा है ना, ये सब है। लेकिन हमें पढ़ना है साहेबगंज। ओके, तो साहेबगंज में, साहेबगंज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट किला है और उस किले का नाम है तेलियागढ़ किला। क्या नाम है इसका? तेलियागढ़ का किला। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जितने भी राजा होते थे, चाहे वो मुगल हो गया या फिर इस्लाम धर्म के शासक हो गए, कोई भी इस्लाम धर्म के शासक हो गए या मराठा हो गया, तो जो भी आता था बंगाल जाने के क्रम में वो झारखंड प्रवेश करता था और झारखंड के इसी किला से, लगभग इसी किला से होकर ही जाता था। और यही कारण है कि इस किला को बंगाल का प्रवेश द्वार कहते हैं। बंगाल का प्रवेश द्वार कहते हैं ना, गेटवे ऑफ बंगाल। ये कहाँ जाता है? और ये जो है राजमहल की पहाड़ी में है, राजमहल की पहाड़ी में है, साहिबगंज में। ओके, और यहाँ पर क्या है कि एक तेली राजा के द्वारा इसे बनाया गया था। ठीक है, और तेली राजा के द्वारा इसे बनाया गया था, कब बनाया गया था? शाहजहां, है ना, शाहजहां जब मुगल बादशाह थे तो उस समय ये जो राजा है, ये इन्होंने इस्लाम धर्म कबूल किया था, इनके प्रभाव में, है ना, इस्लाम धर्म कबूल किया था, तेली राजा थे और उस समय इस किला को बनाया गया था। ठीक है, तेलियागढ़ का किला ये हो गया। अब ये जो किला है तेलियागढ़ का किला, इसका उल्लेख बहुत जगह किया गया है, क्योंकि बहुत से शासक हुए जो कि बंगाल जाने के क्रम में इस किले से होकर जाते थे, इसलिए इस किला का उल्लेख बहुत जगह मिलता है। तो कहाँ कहाँ मिलता है एक बार हम लोग देख लेते हैं। ये जो किला है इसका उल्लेख कहाँ कहाँ मिलता है। सबसे पहले देखिए, ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है, इस किले की बात नहीं हो रही है, अब ये बात हो रही है कि ये जो जगह है राजमहल की पहाड़ी जहां पर ये किले का निर्माण हुआ है, तो यहाँ पर ये जो जगह है, इस जगह का वर्णन हेनसांग के द्वारा भी किया गया है, है ना, जो कि एक चीनी यात्री थे, बहुत पहले की बात है। उसके बाद क्या है कि अब्दुल अब्दुल लतीफ़ के द्वारा भी इस जगह का वर्णन किया गया है। बुकानन के द्वारा इस जगह का वर्णन किया गया है, ठीक है। और ये जो किला है, इस किले का वर्णन जो है आईने अकबरी हो गया, है ना। किला कह लीजिए और वो जगह कह लीजिए, क्योंकि किला बाद में बना है और पहले कुछ ना कुछ वहां पर एक स्मारक जैसा था, तो आईने अकबरी हो गया, इसमें इसकी चर्चा मिलती है। जहांगीर नामा हो गया, जहांगीर नामा हो गया, पहले से अवशेष था इसीलिए वहां पर किला बनाया गया था, है ना। जहांगीर नामा हो गया, यहाँ पर इसकी चर्चा मिलती है। ओके, तो ये किला जहां पर है उस क्षेत्र की चर्चा, उस क्षेत्र की चर्चा जो है मेगास्थनीज का जो बुक है, देखिए कहाँ की बात हो रही है, ये एंशिएंट इंडिया हम लोग देख रहे हैं, तो किला तो बहुत बाद में बना है ना, उस जगह की बात हो रही है। तो मेगास्थनीज का जो बुक था, क्या नाम था, इंडिका, तो इसमें भी इस जगह का, इस जगह की चर्चा की गई है। और ये बताया गया कि गंगा नदी से सटा हुआ एक पहाड़ी है, उस पहाड़ी पर, उस पहाड़ी पर पत्थरों से निर्मित एक बौद्ध विहार है। क्या है? बौद्ध विहार है, है ना। मतलब कि ये किला जहां पर बना है वहां पर पहले बौद्ध विहार हुआ करता था। यही कारण है कि हेनसांग ने भी इस चीज की चर्चा की है। ओके, तो ये हो गया तेलियागढ़ का किला जो कि साहिबगंज में था, संथाल परगना। तो इतना हम लोगों ने पढ़ा। अब इस पर बेस्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कल करेंगे, तो ये आपको याद हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे झारखंड के जो प्रमुख मंदिर हैं, फिर लोकगीत पढ़ेंगे, फिर लोक नृत्य, वाद्य यंत्र, पर्व त्योहार हो गया, ये सब कंप्लीट करेंगे। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगली वीडियो में। धन्यवाद।